राशि मेष ओवरव्यू। आज शायद आपकी जिंदगी में कोई नया मोड़ आ सकता है। आज आपको किसी अपने या किसी अजनबी से कोई ऐसी शिक्षा मिल सकती है जिसकी आपको जरूरत थी। उनकी सलाह पर ध्यान दें, खासतौर से यदि वो आपसे बड़े हैं तो उनकी सलाह से आपको लाभ ही होगा। उनके इरादे पर संदेह ना करें, वो निस्वार्थ भाव से ही आपको सलाह देंगे। राशि मेष रोमांस। आज आप अपने साथी के साथ बैठकर दोनों के संबंध के शुरुआती दौर को याद करेंगे। एक दूसरे के प्रति आकर्षित हो प्रेम की वो पहली शुरुआत थी। याद रखें, लंबे समय तक चलने वाला प्रेम प्रसंग जीवन में ठहराव व खुशी लेकर आता है। राशि मेष करियर। आज आप अपने काम को या कार्यक्षेत्र को बदलने की बात सोच सकते हैं। यदि आप वर्तमान काम को छोड़ते हैं तो ये याद रखिए कि इस दौरान रिश्तों में किसी किस्म की खटास जैसी स्थिति उत्पन्न न हो। यदि आप अपने संबंधों को अच्छे से बनाए रखेंगे तब संभव है कि आगे भी आपको इसका फायदा होगा। राशि मेष फाइनेंस। जहां तक आर्थिक मामलों की बात है, आपको आज किसी आर्थिक सलाहकार की सलाह की जरूरत पड़ेगी। किसी निवेश संबंधी मामले को लेकर आप उलझन में रहेंगे। ऐसे में कोई समझदार आर्थिक सलाहकार ही आपको सही सुझाव दे सकता है। उसे गौर से सुनें और उस पर अमल करें। राशि मेष हेल्थ। आज आप खुद पर काबू रखने की कोशिश करें। आपका खाने पीने या धूम्रपान की तरफ हल्का रुझान रहेगा। आज वो दिन है जब आप अपनी बुरी आदतों पर रोक लगा सकते हैं। आज आप महसूस करेंगे कि आप सही दिशा में जा रहे हैं। राशि वृष ओवरव्यू। आज आपको अपने गुरु की सलाह अपने लंबे समय से चले आ रहे दुखों को खत्म करने के लिए लेनी चाहिए। आपने अपनी तरफ से सब कुछ ठीक करने की कोशिश की, लेकिन ये वक्त है अपने ऐसे ही जानकार की सलाह लेने का जो आपके करीब हो और आपकी परवाह करता हो। अपने उद्देश्यों को प्राप्त करने के लिए उनकी सलाह का उपयोग करने में जरा भी न हिचकें। राशि वृष रोमांस। आशा है कि आप किसी के प्यार में डूबकर अपना दिल उसे दे दें। आप अपनी भावनाओं को साथी के समक्ष अभिव्यक्त करें तो आप पाएंगे कि सामने वाले का भी वही हाल है। अपनी भावनाओं को व्यक्त करने से न हिचकिचाएं। राशि वृष करियर। आज आपका अपने काम को लेकर आत्मविश्वास बना रहेगा। आपकी अपने कार्यालय में कुछ समस्याओं को सुलझाने की आपकी क्षमता को आपके उच्च अधिकारी सराहेंगे और आपको प्रशंसा भी मिलनी शुरू हो जाएगी। अगर आज आपके काम में कुछ बदलाव हो रहे हैं तो भी आप उसे स्वीकार करने को तैयार रहें।
राशि वृष फाइनेंस। यदि आप अपना व्यापार बढ़ाना चाह रहे हैं तो आज का दिन शुभकारी है। प्रचार धंधा बढ़ाने का सबसे बढ़िया तरीका है। इसके ज़रिए लोगों तक आपके व्यापार की जानकारी पहुंचेगी। अपना प्रचार प्रसार करने का यह बढ़िया दिन है, मौका न गंवाएँ। राशि वृष हेल्थ। अगर आपको हाल ही में ब्लड प्रेशर जैसी परेशानी आई है तो आज वो दिन है जब आपको इस समस्या से निजात पाने के लिए इसका हल ढूंढना होगा। आज वो दिन है जब आपको असुरक्षित खाने से सावधान रहना होगा। कसरत करते रहें, इससे टेंशन कम होगी और आपकी सेहत में भी सुधार आएगा। राशि मिथुन ओवरव्यू। आज आप अपने गुस्से पर पूरी तरह से काबू रखें। ऐसा करके आप उस शांति को कायम रखेंगे जिसका मज़ा आप अब तक ले रहे थे। आज जो मुद्दा आपको बड़ा लग रहा है, वही बात कल आपको छोटी लगेगी। इसलिए आप मुद्दे को प्यार से ही सुलझाने की कोशिश करें। राशि मिथुन, रोमांस। आज आप थोड़ा निराश और उदास अनुभव करेंगे, क्योंकि आपने जिसे दिल दिया, उसने उसका अनुकूल उत्तर नहीं दिया। आपको उसने मना नहीं किया, पर जिस गर्मजोशी, उमंग और जल्दबाजी की आपको उससे आस थी, वो नहीं मिली। धीरज रखें और अपने जज्बातों पर लगाम लगाएँ। सफलता मिलेगी। राशि मिथुन, करियर। अपना काम करने वाले लोगों को आज सावधान रहना चाहिए, कहीं वो किसी सट्टेबाजी के चक्कर में न फंस जाएँ। उससे केवल आपको नुकसान ही होगा। जो लोग इंसेंटिव बेस्ड कार्यक्रमों से जुड़े हुए हैं, उन्हें लाभ होगा, क्योंकि मैनेजमेंट उन्हें अच्छा पैसा दे सकती है। राशि मिथुन, फाइनेंस। यदि आपने किसी कर्ज के लिए आवेदन कर रखा है तो आज उधर से अच्छी खबर मिल सकती है। इसमें देर लगी, पर आपके सब्र का फल मीठा निकला। इस रकम को समझदारी से खर्च करें और जो मदद आपको मिल रही है, उसे अनाप शनाप गंवाना भी ठीक नहीं। हाँ, कर्ज उतना ही ठीक जितना आप आसानी से चुका सकें। राशि मिथुन, हेल्थ। आज आपको त्वचा से संबंधित बीमारी हो सकती है। इसे नजरअंदाज न करें, आपकी परेशानी बढ़ सकती है। आपको कुछ मानसिक तनाव भी हो सकता है, इसलिए सकारात्मक सोच लाएँ और अपनी नकारात्मक सोच पर काबू करें। राशि कर्क, ओवरव्यू। आज आपको यह जानकर बहुत बुरा लगेगा कि जिनको आप अपना दोस्त समझते थे, वही पीठ पीछे आपकी बुराई करते हैं। ये सब सुनकर आप अपना आपा न खो बैठें, बल्कि शांति व धैर्य से परिस्थिति को संभालने की कोशिश करें। इन लोगों से बात करें और ये जानने की कोशिश करें कि आपके रिश्ते में खटास का क्या कारण है।
राशि कर्क, रोमांस। अगर आप अकेले हैं तो आपको आज अनेक प्रस्ताव मिल सकते हैं। वह व्यक्ति भी आज आपको प्रस्ताव भेज सकता है जिससे आप आकर्षित रहे हैं। पर निर्णय लेने में जल्दबाजी ना करें, समय की प्रतीक्षा करें और किसी के प्रति आज गंभीर रूप से सोचने से बचें। आज आपका दिन मौज मस्ती का है। राशि कर्क, करियर। काम में देर हो जाने के कारण आप कुछ परेशान रहेंगे। अगर आप किसी नई नौकरी की तलाश में हैं तो आप पाएंगे कि आज का दिन इसके लिए उतना अच्छा नहीं है। आपके सभी इंटरव्यू बहुत अच्छे रहेंगे, लेकिन फिर भी नौकरी मिलने में देर ही होगी। कुछ समय अगर आप शांत रहें तो ही ठीक होगा। राशि कर्क, फाइनेंस। आज आपको लगेगा कि रुपए पैसे से किसी की मदद करनी चाहिए, क्योंकि आपको पता है कि ऐसे नेक कामों का भविष्य में अच्छा फल मिलता है। आपके अपने खर्चे पूरे हो रहे हैं तो दूसरों के लिए थोड़ा बहुत करने में आपका कुछ जाता भी नहीं। आपको मन की खुशी मिल रही है, और क्या चाहिए? राशि कर्क, हेल्थ। कुल मिलाकर आपका स्वास्थ्य ठीक रहेगा, परंतु छोटी मोटी बीमारी का आपको सामना करना पड़ सकता है। बस आराम करें और ऐसे लक्षण हटाने की कोशिश करें, क्योंकि ये लंबी परेशानी नहीं है। आपकी स्वास्थ्य परेशानी अस्थायी है। इन सभी अस्थायी परेशानियों से खुद को परेशान न रखें। राशि सिंह, ओवरव्यू। आज आपके घर में सुख शांति का माहौल बना रहेगा। अपने परिवार के साथ बिताए समय का भरपूर आनंद लें। आप खूब बातें करेंगे और एक दूसरे के साथ मजा लेंगे। आज अपने आप को तरोताजा करने का दिन है। राशि सिंह, रोमांस। आप किसी दूर रहने वाले पार्टनर के साथ निरंतर संवाद बनाए रखेंगे। अड़चनों के बावजूद आपको लगेगा कि बात कहां जा रही है। आप स्वाभाविक रहें और जो हो रहा है उसे देखते रहें। ऐसा संकेत नहीं है कि आपको उसे पैदा होने से पहले ही खत्म कर देना चाहिए। इससे आपका भविष्य दुष्प्रभावित हो सकता है। राशि सिंह, करियर। आज आप अपनी नौकरी या कार्यक्षेत्र बदलना चाहेंगे और इसकी तीव्रता को महसूस करेंगे। ये भले ही नया क्षेत्र है, लेकिन आगे चलकर यही निर्णय आपको सुखद भविष्य दे सकता है। इसके विषय में सोचना सही होगा। राशि सिंह, फाइनेंस। सोच समझकर किए गए निवेश से आज बड़ा लाभ मिलने वाला है। आगे कोई निवेश करने जा रहे हैं तो दोस्तों से इस संबंध में सलाह ले सकते हैं। वे आपको अच्छी सलाह दे सकते हैं। उनकी बात मानिए, फिर निवेश कीजिए। आगे चलकर आपको उसका अच्छा लाभ मिलेगा। एक कोशिश तो कीजिए।
राशि सिंह, हेल्थ। सेहत को लेकर थोड़ा परेशान हो सकते हैं, मगर मेहनत करने से आप फिर से पहली वाली स्थिति में आ जाएंगे। बाहर टहलने जाएं, ताजी हवा और व्यायाम से आपको लाभ मिलेगा। व्यायाम आपको वजन बढ़ने की परेशानी से भी बचा सकता है, जिससे आप बहुत दिनों से लड़ते आ रहे हैं। राशि कन्या, ओवरव्यू। आज आप खुद को कोई खुशखबरी सुनने के लिए तैयार कर लें। आज आपको किसी अपने से कोई अच्छी खबर सुनने को मिल सकती है। आज आप पूरे दिन बहुत अच्छे मूड में रहेंगे। ऐसे वक्त का प्रयोग आप अपनों के साथ मजे करने के लिए कर सकते हैं। राशि कन्या, रोमांस। ऐसी संभावना है कि आज आपका पहला आकर्षण पहला प्यार बन सकता है। आज आप अपने सपनों के सौदागर से मिलेंगे और उसके सारे गुण आपको दिखेंगे। कल्पना के प्रवाह में बहने से पहले निश्चित कर लें कि यह सिर्फ आकर्षण तो नहीं। अगर ऐसा नहीं है तो इसे जिंदगी भर का रिश्ता बनाने की कोशिश कीजिए। राशि कन्या, करियर। आज अपने कार्यस्थल में गुस्से को काबू में रखें। आपके लिए काम करने वालों के साथ आपकी छोटी मोटी बहस हो सकती है, लेकिन आपको धैर्य से काम लेना होगा और सही प्रोफेशनल व्यवहार करना होगा। अगर आप शांति से काम लें तो समय के साथ ये झगड़े खुद ही निपट सकते हैं। राशि कन्या, फाइनेंस। आज विदेश से आपको लाभ मिलने के संकेत हैं। यदि आपने विदेशों में निवेश किया है अथवा विदेश से किसी अच्छे समाचार की प्रतीक्षा है तो आपकी इच्छा पूरी होगी, खुशखबरी मिलेगी। सितारे आपके पक्ष में हैं, सकारात्मक विचार बनाए रखें। राशि कन्या, हेल्थ। आज आपको छुट्टी की आवश्यकता है। फिल्म देखें, दोस्तों के साथ फोन पर बात करें या फिर कुछ भी ऐसा करें जिससे आपका मनोरंजन हो। आप खुद पर ज्यादा दबाव ना डालें। आज आपको अपने दिमाग को आराम देने की आवश्यकता है ताकि आप कार्य करने की क्षमता और मानसिक क्षमता को फिर से पा सकें, जो कि थकावट और तनाव के कारण आप खो चुके थे। राशि तुला, ओवरव्यू। आज आपको घर के बड़े बुजुर्गों के साथ कुछ समय बिताना चाहिए। वो चाहे आपसे कुछ कहें या ना कहें, लेकिन वो भी आपका साथ चाहते हैं। उनकी सेहत के बारे में पूछें और जानने की कोशिश करें कि कहीं उन्हें डॉक्टरी जांच की आवश्यकता तो नहीं है। अपने घर के इन प्यारे से सदस्यों के साथ समय बिताना आपको बहुत अच्छा लगेगा। राशि तुला, रोमांस। आज आप ऐसे व्यक्ति से मिलेंगे जो आपसे छिप छिप कर प्यार करता है। आज सुबह सुबह आप उसके लिए तैयार रहें। वह व्यक्ति भले ही आपके सपने का प्यार ना हो, पर वह आपका दिन खुशनुमा बनाएगा। आप भी आज अपने आप को आकर्षित पाएंगे।
राशि तुला, करियर। अपने नजदीकी लोगों से बेकार की बहस में ना पड़ें। इस समय छोटे मोटे झगड़ों की आशंका है। जो भी बोले, सोच समझकर ही बोलें। अपने शब्दों का चुनाव सोच समझकर ही करें। कूटनीति से पेश आएँ, इससे आप अनचाहे तनाव से बच सकते हैं। राशि तुला, फाइनेंस। आज सुख सुविधा और ऐशो आराम की चीजों की खरीदारी करने के लिए बाजार की तरफ कदम बढ़ जाएँगे। यदि बड़ी से बड़ी खरीदारी करने की आपकी क्षमता है तो क्यों नहीं कुछ अचल संपत्ति, जमीन, प्रॉपर्टी वगैरह खरीदते। आपके सितारे बुलंद हैं। धन दौलत के मामले में आप और भी अच्छे दिन देखेंगे। राशि तुला, हेल्थ। अगर आज आपका मन भारी हो गया है तो आज का दिन परिवार वालों के साथ बिताना अच्छा रहेगा। जो भी खबर या बात आपके परिवार वाले आपके साथ बांटना चाहते हैं, उसे मन लगाकर सुनें। हो सकता है ये खबर आपसे या किसी और से संबंधित हो, मगर ये खबर आप सबके लिए हर्ष और उल्लास लेकर आएगी। आज आपके परिवार वाले आपकी मदद करेंगे, इससे आपको अच्छा लगेगा। राशि वृश्चिक, ओवरव्यू। अपनी जिंदगी के विषय में आज आप कुछ रीतिबद्ध हो जाएँगे। जहाँ तक इस बात का सवाल है कि आपको जिंदगी से क्या चाहिए, आप कभी-कभी खुद को बहुत उलझा हुआ पाते हैं, लेकिन आज आप अपने लक्ष्यों की ओर अपना ध्यान केंद्रित कर पाएँगे। अच्छा होगा कि आप अपनी जिंदगी के हर पहलू पर ध्यान दें और किसी भी अवसर को हाथ से न जाने दें। राशि वृश्चिक, रोमांस। आपके रोमांस की जिंदगी में आज खुशी के कुछ पल आ सकते हैं। आप उससे ऐसे हालात में मिल सकते हैं जैसे आपने सोचा भी ना हो। वह मिलने वाला पार्टनर, दोस्त का दोस्त या आपका पूर्व परिचित हो सकता है। इन पलों में आनंद करें। इस रिश्ते को संयोग के रूप में ही लें तो अच्छा है। राशि वृश्चिक, करियर। कार्यक्षेत्र में आपकी मेहनत व ईमानदारी की प्रशंसा होगी। हालाँकि अभी भी अपने करियर को आगे ले जाने के लिए आपको बहुत मेहनत करनी होगी। इसके लिए आप कुछ नई तकनीक भी सीख सकते हैं। आपकी रचनात्मकता व अनुभव आपको अपने व्यावसायिक लक्ष्यों को प्राप्त करने में मदद करेंगे। अपने अनुभव अपने साथियों के साथ बांटने से भी आपको लाभ होगा। राशि वृश्चिक, फाइनेंस। आज आर्थिक मामले और निवेश के मामले में आप खुद को सुरक्षित महसूस करेंगे। आज किया गया निवेश बिल्कुल सुरक्षित है और आपको लगेगा आपकी आर्थिक स्थिति तो संभल ही रही है, बल्कि लंबे समय के लिए आपको आमदनी का भी रास्ता मिल गया है। हड़बड़ाहट में कोई फैसला ना लें, जैसे चल रहे हैं ठीक है।
राशि वृश्चिक, हेल्थ। आज आप सेहत को लेकर थोड़ा परेशान हो सकते हैं, मगर चिंता ना करें, ये थोड़े समय की बात है। आपके लिए बेहतर होगा कि आप आलसपन से बचें। ध्यान रखें कि आज आप टहलने जरूर जाएं, इससे आपकी सेहत में सुधार आएगा। अगर आप इसे अपने रोजमर्रा के जीवन में शामिल कर लें तो आपके लिए बहुत अच्छा होगा। कोशिश करें कि आप जिम जाएं, क्योंकि व्यायाम आपके लिए बहुत जरूरी बन गया है। राशि धनु, ओवरव्यू। आज आप किसी प्रतियोगिता के मूड में हैं। जिंदगी के कुछ क्षेत्रों के लिए ये ठीक है, लेकिन ध्यान रहे कि आप कुछ ज्यादा उग्र ना हो जाएं, खासतौर से अपने परिवार को लेकर। आज आपको अपनी भावनाओं को संतुलन में रखना होगा। राशि धनु, रोमांस। घर में लंबे समय से चले आ रहे मनमुटाव का आज कोई ना कोई हल निकल आएगा, जिससे न सिर्फ आपको बल्कि घर के हर सदस्य को राहत मिलेगी। इसलिए घर में शांति बनाए रखें और विवादास्पद मुद्दों को लेकर बंद कमरे के अंदर बात करें। घर में बच्चों को किसी भी तरह के गुस्से या नाराजगी से दूर रखें। राशि धनु, करियर। आजीविका के क्षेत्र में आपको अच्छा परिणाम मिला है और आज आप अपनी सफलता का आनंद ले सकते हैं। आपको यात्रा करनी पड़ सकती है, जो कि आपकी सफलता का ही एक भाग है। हो सकता है कि आपको इसके लाभ अभी न दिखाई दे रहे हों, परंतु इनसे आगे आपको सफलता मिलेगी। राशि धनु, फाइनेंस। आज आर्थिक स्थिति में सुधार आएगा, आपको इससे खुशी मिलेगी। याद रखिए, ये आपकी मेहनत ही है जो आर्थिक लक्ष्य पाने में आपको सही दिशा में ले जाएगी। आज कोई छोटी अवधि की आमदनी के संकेत हैं। आपका भाग्य एवं कठिन परिश्रम ही यांत्रिक रूप में आपकी सफलता में सहायक सिद्ध हुआ है। जीवन में मिली इस सफलता का लाभ उठाएं। आपका यही कठिन परिश्रम एवं भाग्य आपको उस मुकाम पर पहुंचा देगा जहां आप पहुंचना चाहते हैं। राशि धनु, हेल्थ। आप दिन भर के तनाव के बाद सोने में सक्षम नहीं रहेंगे। आप तेज आवाज में टीवी न देखें और किताब पढ़ने की कोशिश करें। आप अपने साथी के साथ कुछ बातें करें, तभी आपको अच्छी नींद आएगी। आप ध्यान लगाएं ताकि सोने में आराम मिले। राशि मकर, ओवरव्यू। आज आप पूरे दिन चिंतित और परेशान रह सकते हैं। इस तनाव का कारण चाहे जो भी हो, आप बस अपनी भावनाओं पर काबू रखें और ज्यादा परेशान ना हों। परेशानियां तो आती जाती रहती हैं, इनसे सीख लेकर आगे बढ़ना चाहिए। राशि मकर, रोमांस। आज आपके प्रेम प्रसंगों में मुश्किल आ सकती है, क्योंकि आपका साथी कुछ समय के लिए शहर से बाहर जा सकता है। मगर चिंतित ना हो, दूरी आपके संबंध को अधिक मजबूत बनाएगी। वह आप समझेंगे कि आप एक दूसरे को कितना चाहते हैं। आप साथी की कमी महसूस करेंगे, वह फिर मिलने पर आपके संबंध में नई उत्तेजना व नई प्रेम भरी शुरुआत होगी।
राशि मकर, करियर। रास्ते में रुकावटों के कारण आप अपने जीवन को एक नई दिशा देना चाहेंगे। उत्साहित या उग्र होना तो स्वाभाविक ही है और इसलिए आप उस दिशा में चल पड़ेंगे जिस पर आप पहले कभी नहीं चले हैं। लेकिन अगर आप बिना किसी पूर्व तैयारी के ही इस दिशा में बढ़ेंगे तो जल्दी ही वापस भी आना पड़ सकता है। राशि मकर, फाइनेंस। इस वक्त आपको उचित पूंजी निवेश का निर्णय करना चाहिए, अतः आपको इसके लिए आश्वस्त होना चाहिए। पूंजी निवेश के ज़रिए मिले आर्थिक लाभ आपको फ़ायदे की ओर ले जा रहे हैं, जबकि ये आपकी उम्मीद से कम है। यदि आप अपने व्यवसाय को विस्तार देने की सोच रहे हैं तो इस व्यावसायिक उछाल का अवश्य फ़ायदा उठा लें। प्रॉपर्टी डीलिंग के माध्यम से ये ज्ञात हो चुका है और यदि पूंजी निवेश सोच समझ कर किया जाए तो निश्चित रूप से अधिक समय तक लाभ मिल सकता है। आप अपनी इच्छाओं को भली भांति परख लें, लेकिन इस लाभकारी समय का इस्तेमाल आप भविष्य की सफलताओं को ध्यान में रखकर करें। राशि मकर, हेल्थ। आज आपको छोटी छोटी चोटों से सावधान रहकर रोज़मर्रा के काम करने पड़ सकते हैं। हो सकता है ये चोटें आपको परेशान भी कर दें। आज आपको बेहद सतर्क रहकर अपना एक एक कदम रखना होगा। बिना आरामदायक जूतों के ऊबड़ खाबड़ या फिर पथरीले रास्ते पर न चलें। सीढ़ियों पर चलते समय आपको सावधानी बरतनी होगी। अगर आप अपने हर काम में सतर्क हैं तो हर मुश्किल या परेशानी को टाल सकते हैं। राशि कुंभ, ओवरव्यू। इस समय आपके रिश्तों में और विश्वास बढ़ेगा। आप अपने प्रियजनों के नज़दीक आएँगे और अपनी ज़िंदगी में उनके महत्व को जान पाएँगे। पहले आप उन पर इतना ध्यान नहीं देते थे, लेकिन अब उनको गले लगाकर पहले की सभी शिकायतें और दूरियाँ मिटा दें। फिर देखें इससे आपकी ज़िंदगी में कितना बदलाव आएगा। राशि कुंभ, रोमांस। आज आप ऐसे अजनबी से मिलेंगे जो आपसे काफ़ी दूर रहता है। इसका मतलब है कि आज आप इंटरनेट पर व्यस्त रहेंगे। आप उससे किसी दोस्त के माध्यम से मिल सकते हैं या वो आपके इलाके में घूमने आ सकते हैं। कुछ भी हो, आज आपके लिए खुशी का दिन है। आनंद करें। राशि कुंभ, करियर। आज आपकी सफलता की कुंजी है कार्यालय में सहकर्मियों के साथ काम करने की सही क्षमता का होना। आज की आपकी सफलता सिर्फ़ आपकी ही नहीं, वरन समूह की है। आपको अपनी प्रेरणादायी योजनाओं से सहकर्मियों का मनोबल बढ़ाना होगा, जिससे आपके लक्ष्यों तक आप पहुँच सकें। राशि कुंभ, फाइनेंस। आपको इस वक्त ज़मीन जायदाद के खरीद फरोख्त से कोई विशेष लाभ नहीं होगा। हालाँकि ज़मीन जायदाद के लेन देन बहुत बड़े पैमाने पर होते हैं, परंतु आज आपका शुभ दिन नहीं है। आपको पूंजी से कुछ क्षणिक नुकसान की संभावना है। फिर भी आप चिंता ना करें, क्योंकि ऐसा समय आपके लिए अधिक दिनों तक नहीं रहेगा। आज जिस ज़मीन जायदाद पर आप बातचीत करने वाले हैं, उसके प्रति सजग रहें।
राशि कुंभ, हेल्थ। आज आपको सेहत से संबंधित कोई परेशानी आ सकती है। संभावना है कि दर्द को लेकर आप परेशानी में आ सकते हैं। आपके लिए बेहतर होगा कि आप अपने मन को विचलित न होने दें और सकारात्मक विचारों में ध्यान लगाएँ। घबराएँ नहीं, इस समय आप गहरी परेशानियों से दूर हैं। राशि मीन, ओवरव्यू। आज आप किसी सामाजिक समारोह के बाद अपने घर को समेटने में लग जाएँगे। घर को ठीक ठाक करें और कुछ आराम भी कर लें। आपने समारोह का खूब मजा लिया, लेकिन अब अपनी जिम्मेदारियों को पूरा करने का वक्त है। राशि मीन, रोमांस। आज आप अपने साथी की इच्छाएँ जानने में सफल होंगे। प्यार को आपके संबंध का आधार बनाए रखने का आपका प्रयास रंग लाएगा, लेकिन इसे बनाए रखने के लिए आप दोनों की ओर से प्रयास ज़रूरी है। अपने साथी का साथ दें, व बातचीत करने के लिए हमेशा तैयार रहें। राशि मीन, करियर। यदि आप अंकों के व्यवसाय में हैं, तब आज का दिन कई सुखद प्रस्ताव लिए हुए है। अवसरों से भरा और उत्पादक अवसरों से भरा दिन है आज का। आप अपनी कड़ी मेहनत का फल सही परिणामों के रूप में जल्दी ही देख पाएँगे। राशि मीन, फाइनेंस। आपको खबर मिलेगी कि जो चीज़ आपके लिए काफ़ी मायने रखती थी या फिर बड़ी कीमती थी, वो नष्ट हो गई है। आपको अपने आप को काबू में रखना होगा। हो सकता है कि इसकी कीमत काफ़ी अधिक हो अथवा आपका इससे संवेदनशील जुड़ाव हो। दोनों ही दशाओं में आपको दुख तो होना ही है। इन भौतिक वस्तुओं के प्रति मोह का त्याग करें। अपना समय परिवार व दोस्तों के साथ गुजारें। राशि मीन, हेल्थ। आज आपको एलर्जी हो सकती है, इसलिए उपयुक्त दवाई अपने साथ रखें। कुछ सिरदर्द हो सकता है, इसलिए समय निकालकर आराम करें। आप फिर से अच्छा महसूस करेंगे।